Hello friends, welcome back to Success Point, a way to success. I am Yogeshwar. मैं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Success Point Education के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं कि आपकी classes I B security assistant exam के लिए चलाई गई हैं। तो आज यहाँ डे फोर की क्लास में हम डिस्कस करेंगे number system. ठीक है, मैथ्स से मतलब क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से बीस क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, तो वहाँ से number system से भी क्वेश्चंस दो तीन क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, तो number system का एक पार्ट है remainder theoram, वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और ये आपका number system का पार्ट वन है। ठीक है, आज हम जो क्वेश्चंस का लेवल लेके चलेंगे वो बिल्कुल इजी लेवल, बिल्कुल बेसिक से लेके चलेंगे। धीरे धीरे हम उन चीज़ों को बढ़ाते हुए मॉडरेट लेवल और हार्ड लेवल तक जाएंगे। ठीक है, मतलब छः से सात पार्ट में हम इसको number system को कवर करेंगे ताकि आपको हर चीज़ क्लियर हो। ठीक है, हर चीज़ आसान तरीके से आपको कराई जाएगी, हर चीज़ आपको समझ आए, इसीलिए number system को छः से सात मिनिमम छः से सात पार्ट्स में हम डिवाइड करके चलेंगे। ठीक है, और जो क्वेश्चंस हैं वो ईजी, मॉडरेट और हार्ड तीनों लेवल के किए जाएंगे। ठीक है, तो ओवरऑल जो वीडियो आज की आपकी काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर कोई आपके पास डाउट, कंप्लेंट या सजेशन है तो आप मुझे कमेंट करें या फिर टेलीग्राम ग्रुप में जरूर लिखें। तो फ्रेंड्स, चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। अगर आपने इन क्लासेस को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो अभी ज्वाइन कर लीजिए। उसके लिए आपको Success Point को सब्सक्राइब करना होगा और साथ में बेल आइकन पर टैप करना होगा ताकि हर क्लास का नोटिफिकेशन सीधा आपके पास पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स, जो पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका, friends the remainder when three is power twenty one is divided by five is, तीन की पावर फ्रेंड्स इक्कीस है, इसको पाँच से अगर डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर क्या बचेगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है फ्रेंड्स। देखो आप सभी को पता है three is one is equal to three, three की power two is equal to nine, three की power three is equal to twenty seven, ये चीज़ पता ना। तो देखो आगे समझो। अब फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चन में जो पावर दी गई है ना उसको डिवाइड कर दो उस नंबर से जिससे उसने डिवाइड करने के लिए बोला है। ठीक है, इक्कीस को आप डिवाइड करो फाइव से, ठीक है, फाइव फोर चार ट्वेंटी, रिमाइंडर कितना बचा फ्रेंड्स वन, रिमाइंडर किसके इक्वल होगा वन के। ठीक है, शेष कितना आया है एक आया है। अब इसका यूनिट डिजिट क्या है फ्रेंड्स थ्री है, तो थ्री की पावर कितनी होगी वन, और थ्री की पावर वन कितनी होती है थ्री, तो आंसर आ गया आपका थ्री। क्लियर है, आंसर क्या आ गया आपका थ्री। बहुत ही आसान ट्रिक है, अगर ध्यान से समझोगे, चीज़ों को समझोगे, कोशिश करोगे तो कोई भी मुश्किल नहीं होगा। number system बहुत ही आसान एक टॉपिक है मैथ से, जो कि स्कोरिंग टॉपिक है। ठीक है ना, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फ्रेंड्स। जो आपका अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स वो है, in a division sum the divisor is ten times of the quotient and five times of the remainder. ठीक है, if the remainder is forty then the dividend is. आप सभी को पता होगा कि डिविडेंड कौन सा होता है, क्वेश्चन कौन सा होता है। मैं बता देता हूँ। जो फ्रेंड्स इस तरफ आता है, जो आंसर आता है वो तो आपका होता है भागफल मतलब क्वेश्चन। ठीक है, और जो नीचे बचता है वो बचता है आपका शेषफल मतलब रिमाइंडर। ठीक है, जिससे भाग दिया जाता है वो होता है आपका डिवाइजर मतलब भाजक, और जिससे जिसको भाग दिया जाता है वो होता है आपका डिविडेंड मतलब लाभांश कह सकते हैं हम उसको। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये है गिवन है, ये भी गिवन है एक तरह से, ये भी एक तरह से गिवन है, ये तो प्रॉपरली गिवन है। तो आपने जो फाइंड करना है वो ये फाइंड करना, ठीक है, मतलब जिस संख्या को भाग दिया गया है, ठीक है। तो हम कैसे करेंगे देखते हैं क्वेश्चन को। तो तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम क्वेश्चन को मतलब जो आपका भागफल आ रहा है उसको हम मान लेते हैं x, ठीक है। और जो डिविजर है वो क्या है, जो आपका भाजक है वो है आपका दस गुना इसका, किसका, क्वेश्चन का, मतलब भागफल का। तो ये हो गया आपका टेन एक्स, ठीक है। अब इसके बाद रिमाइंडर का कितना है, पाँच गुना, तो ठीक है हम रिमाइंडर को क्या लिख सकते हैं, डिवाइजर डिवाइड बाई फाइव, ठीक है। तो डिवाइजर डिवाइड बाई फाइव अगर हम करते हैं तो डिवाइजर की वैल्यू कितनी है, ten x divide by five, कितना आ गया रिमाइंडर, टू एक्स, ठीक है। रिमाइंडर कितना आ गया, टू एक्स। अब x की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, और जो टू एक्स किसके इक्वल दिया फ्रेंड्स, रिमाइंडर किसके इक्वल दिया, फोर्टी के इक्वल दिया है, फोर्टी के इक्वल दिया ना, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, ट्वेंटी, ठीक है। टू उस तरफ जाके टू टू जा ट्वेंटी फोर और जीरो, ठीक है। तो x की वैल्यू क्या आ गई आपकी, ट्वेंटी। क्लियर, यहाँ तक क्लियर है। अब इसके बाद फ्रेंड्स क्या करना है, डिविडेंड किसके इक्वल होता है, डिविडेंड होता है equal divisor multiply quotient plus remainder, ठीक है। अब डिवाइजर क्या है आपका, x multiply ten x plus forty, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक। क्वेश्चन क्या माना था आपने, x माना था ना, और डिवाइजर क्या है, टेन एक्स है, यहाँ तक क्लियर है। तो इसकी वैल्यूज पुट की तो x multiply ten x plus forty, ये कितना हो गया, ten x multiply x is equal to ten x square plus forty. हाँ तो कोई डाउट, अगर कोई डाउट है तो मुझे लिखना, वैसे चीज़ों को ध्यान से समझोगे तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। x की वैल्यू क्या थी, ट्वेंटी थी ना, x की वैल्यू ट्वेंटी आई थी, तो ट्वेंटी का स्क्वायर कितना होगा, फोर हंड्रेड, और फोर हंड्रेड को हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर थाउजेंड, चार हज़ार, और प्लस चालीस, प्लस चालीस, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, चार हज़ार चालीस। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, चार हज़ार चालीस। चीज़ें समझ आई। पहले क्वेश्चन को x माना, डिविजर कितना हो गया इसका, दस गुना हो गया, रिमाइंडर कितना, पाँच गुना है, मतलब डिविजर का पाँचवा हिस्सा, ठीक है ना। तो डिविजर को हम पाँच से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना होगा, टू एक्स, और टू एक्स की वैल्यू गिवन है चालीस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, ट्वेंटी, और जो डिवि जो आपका डिविडेंड होता है वो किसके इक्वल होता है, डिवाइजर गुना क्वेश्चन प्लस are, मतलब भाजक गुना भागफल जमा शेषफल, ठीक है। तो जो आपका भागफल था वो एक्स माना था हमने, और जो भाजक था वो क्या था, टेन एक्स, और जो शेषफल दिया है इसने चालीस, तो इनकी वैल्यूज पुट की तो ये हो गया टेन एक्स स्क्वायर, एक्स क्या है ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी का स्क्वायर होगा फोर फोर हंड्रेड। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे टेन से तो अब आ गया फोर थाउजेंड, फोर्टी गिवन है तो four thousand plus forty four hundred four sorry four thousand forty, ठीक है, फोर जीरो फोर जीरो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। क्लियर है। चीज़ों को बड़े ध्यान से समझना, बिल्कुल ईजी लेवल से लेके आया हूँ मैं, और धीरे धीरे आपके क्वेश्चंस का लेवल बढ़ाते चलेंगे, ठीक है।
अब अगला क्वेश्चन है friends, a number when divided by forty nine leaves thirty two as remainder, ठीक है। This number when divided by seven will have the remainder as. एक संख्या है उसको उनचास से भाग देने पर शेष बत्तीस आता है और उस संख्या को अगर सात से भाग दिया जाए तो शेष क्या होगा। बिल्कुल एक सिंपल सी ट्रिक बताता हूँ फ्रेंड्स, जो शेष आता है ना और बाद में जो संख्या दी गई है, जो शेष आया है उसको डिवाइड कर दो जो बाद वाली संख्या है, तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। थर्टी टू को आप सेवन से डिवाइड करोगे तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, कितना बचा फोर, तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में अगर हम लिखेंगे तो क्या होगा, four is four by seven, ये क्या होता है आपका भागफल, ये होता है शेष, ठीक है। तो शेष कितना आ गया चार, जो कि आपका आंसर होगा। क्लियर है, चीज़ें समझ आई, क्लियर है ना। जो शेष आता है पहले उसको डिवाइड कर दो तो दूसरे वाली संख्या से, मतलब जिसने जिससे उसने पूछा है, ठीक है, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। जो अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स वो है आपका by which number should zero point zero two two be multiplied so that the product becomes sixty six, ठीक है। तो इसने कहा जीरो दशमलव जीरो दो दो को किस संख्या से गुणा किया जाए कि गुणनफल छियासठ हो जाए। तो हम उस संख्या को, उस नंबर को मान लेते हैं पहले x, ठीक है, उसको क्या मान लिया x। अब zero point zero two two को x के साथ हम मल्टीप्लाई करें तो आंसर क्या है सिक्सटी सिक्स, गुणनफल मतलब प्रोडक्ट क्या है सिक्सटी सिक्स। तो x की वैल्यू निकाल लीजिए, x उस तरफ अगर आएगा तो ये मल्टीप्लाई में, तो उस तरफ जाके क्या होगा डिवाइड में, sixty six divide by zero point zero zero two, ठीक है, zero point zero two two. अब देखो, अगर वैसे तो आपको सबको नॉर्मली आता होगा इस तरह से डिवाइड करना, अगर नहीं आता है तो फ्रेंड्स देखो ये क्या है जीरो है, इस जीरो को आप ऊपर ले जाओ, ठीक है, इस पॉइंट को आप ऊपर ले जाओ, इस जीरो को भी आप ऊपर ले जाओ, तो यहाँ पे क्या बन गया आपका सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। क्लियर है ना। तो मैं कलर चेंज करके अगर आपको बताता हूँ, ये जीरो पॉइंट जीरो जो ये तीन है, थ्री डिजिट है, तो ऊपर थ्री जीरोज लगा दो, ठीक है। तो ये कितना बन गया सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। और डिवाइड किस किससे करना है ट्वेंटी टू से, ट्वेंटी टू वन जा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी सिक्स, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका थ्री थाउजेंड। क्लियर है, आंसर क्या आ गया आपका थ्री थाउजेंड। ओके, चीज़ें समझ आ रही हैं, वेरी गुड। अब देखते हैं फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन। जो अगला क्वेश्चन है friends, the remainder when three is power twenty one is divided by five is. तीन की पावर फ्रेंड्स इक्कीस है, इसको पाँच से अगर डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर क्या बचेगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है फ्रेंड्स। देखो आप सभी को पता है three is one is equal to three, three की power two is equal to nine, three की power three is equal to twenty seven, ये चीज़ पता ना। तो देखो आगे समझो। अब फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चन में जो पावर दी गई है ना उसको डिवाइड कर दो उस नंबर से जिससे उसने डिवाइड करने के लिए बोला है, ठीक है। इक्कीस को आप डिवाइड करो फाइव से, ठीक है। फाइव फोर जा ट्वेंटी, रिमाइंडर कितना बचा फ्रेंड्स? वन। रिमाइंडर किसके इक्वल होगा? वन के, ठीक है। शेष कितना आया है? एक आया है। अब इसका यूनिट डिजिट क्या है फ्रेंड्स? थ्री है, तो थ्री की पावर कितनी होगी? वन, और थ्री की पावर वन कितनी होती है? थ्री, तो आंसर आ गया आपका थ्री। क्लियर है? आंसर क्या आ गया आपका? थ्री। बहुत ही आसान ट्रिक है, अगर ध्यान से समझोगे, चीज़ों को समझोगे, कोशिश करोगे तो कोई भी मुश्किल नहीं होगा। number system बहुत ही आसान एक टॉपिक है मैथ से, जो कि स्कोरिंग टॉपिक है, ठीक है ना। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जो अगला क्वेश्चन है वो है if n be any natural number then by which largest number n cube minus n is always divisible, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शंस नहीं लिखे गए हैं, ऑप्शंस भी थे इस क्वेश्चन के three, six, twelve and eighteen, ठीक है, three, six, twelve and eighteen. तो इसने कहा है एक एन है जो प्राकृतिक संख्या, ठीक है। तो हम छोटी सी छोटी में पहले प्राकृतिक संख्या ले ले लेते हैं। तो एन एक ले लिया हमने टू, ठीक है। वैल्यू पुट कर दो, एन क्यूब माइनस एन, वो संख्या आ जाएगी आपकी। एन क्यूब कितना होता है? टू रखा है तो टू का cube eight minus two is equal to six, ठीक है। आंसर क्या आ जाएगा आपका? सिक्स। क्लियर? आंसर क्या आ गया आपका? सिक्स। सबसे छोटी जो नेचुरल नंबर है प्राकृतिक संख्या, वो आपने वैल्यू पुट रख कर दी और आंसर आपका निकल के आ गया। क्लियर है चीज़ें? Very good. तो फ्रेंड्स जो आपका अगला क्वेश्चन है वो आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन आपका in a division problem the divisor is four times the quotient and three times of the remainder, ठीक है। If remainder is four then dividend is. तो इस तरह के क्वेश्चन आपका कराया गया है। जो भाजक है वो चार गुना है भागफल का और तीन गुना है शेषफल का, ठीक है। तो जो डिविडेंड है, जो लाभांश है वो ज्ञात करना है और शेषफल की वैल्यू दी है चार। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लीजिए और अपना सॉल्यूशन करने के बाद आंसर अपना कमेंट कीजिए, ठीक है। इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप अगले सेशन में डिस्कस किया जाएगा। ये क्लासेस आपकी I B security assistant के लिए चल रही हैं। अगर आपने अभी तक इन क्लासेस को ज्वाइन नहीं किया तो अभी ज्वाइन कर लीजिए। उसके लिए आपको Success Point को सब्सक्राइब करना होगा और साथ में बेल आइकन पर टैप करना होगा ताकि हर क्लास का नोटिफिकेशन सीधा आपके पास पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें। अगर कोई डाउट या फिर कंप्लेंट या सजेशन है तो आप मुझे कमेंट में जरूर लिखें। तो friends thank you for watching this video. Your well wisher, good luck.